असलाम लेकुम दोस्तों मेरा नाम हैर पाकत क्यानी दोस्तों अगर आप कोई भी लिक्विड CPU कुलर परचेस करने वाले हो तो ये वाली वीडियो जरूर से पूरी देख लेना इस वीडियो को देखने के बाद आपके लिए कोई भी liquid CPU cooler चूज करना असान हो जाएगा क्योंकि इस वीडियो में हम जितने भी market में अभी available जैसे के 360 या 240 जितने भी liquid cooler available हैं सब की prices आपको बताएंगे अच्छे अच्छे brand जितने भी हैं उनके जो liquid CPU cooler हैं उनकी prices आपको इस वीडियो में तकरीबन सब की मिल जाएगी तो चलते हैं रावल पिंडी में 6 रोड आमे ट्रेटर शाप पर देखते हैं कि उनके पास कौन कौन से liquid CPU cooler available है उनकी भी price के चल रही है market में अच्छे brand बड़े brand जितने भी हैं सब की prices आपको बिताते हैं तो यार वीडियो के एक like जुरूर से कर देना और अगर आप channel पर नए हो तो channel को subscribe कर लेना क्यूंकि PC से related मेरे इस channel पर वीडियो आती रहती हैं आज की वीडियो में हम बात करेंगे liquid cooler पे इसमें जो जो brand हमारे पास available हैं और इसमें कितने mm का radiator हमारे पास available है RGB उसमें है या नहीं है उसमें motherboard से sync होते हैं नहीं होते हैं और उनकी prices पर बात करेंगे तो जो जो model मेरे पास available है brand है जो भी है वो मैं आप से share कर लेता हूँ तो लेस्ट प्राइस इन में तकरीबन 360 वाली की तकरीबन 17500 से starting होती है और 240 में जो radiator होते है वो तकरीबन 10500 से starting होते हैं RGB में तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ सबसे पहले जो हमारे पास आ जा जाता है premium quality build पे बात कर लेते हैं जो premium cooler है उसमें लियानली आ जाता है इ आये वे इसको थोड़ा सा time हो गया और इसका जो 360 का radiator है वो इसकी price जो है 24500 है फुल RGB के साथ होता है motherboard से आप से इसको सिंग भी कर सकते हैं तीन फैन लगे हुए है ARGB फैन होते हैं और उपर आपका यह जो मोटर लगी होती है इस पर भी आपको RGB नजर आ रहा होता है यह रफाकत भी इसकी जो price है वो 25500 है इसके पास रफाकत भी हमारे पास आ जाता है XPG का और XPG भी premium quality brand होता है और इसका जो यह model XPG का Leventy 360 इसमें भी जो तीन फैन होते हैं 120 mm के होते हैं 360 इसका वैसे ही होता है radiator होता है mm का और तीन फैन लगे होते हैं 120 mm के और तीनों ARGB होते हैं इसके फैन थोड़े से लोक वाइस खुबसूरत होते हैं इसमें एक तो यह है कि राउंड में भी RGB लैड्स होते हैं फिर यह बाइर रिंग भी लगा होता है और इसके मोटर पे भी इसी तरह RGB का लोगो बना हुए XPG के साथ जो motherboard sinks एबल होते हैं उन सब के साथ यह साथ होग इसके बाद आजाता है रफाकत भी हमार पास Cooler Master का Cooler Master काफी फेमस ब्रैंड है लेकवड वगारा केसिंग वगारा में और इसी तरह इसका भी 360 mm का रेडियेटर हैं तीन फैन होते हैं ARGB में और इसी तरह मोटर के उपर RGB होता है जो सिंग केबल होते हैं फैन वगार यह मोट हमारे पास है डार्क फलेश का और टार्क फलेश भी फेमस ब्रैंड है बिल्कुल लो क्वालिटी के नहीं होता है मिड रेंज यूजर के लिए होता है और इसी तरह इसका भी 360 mm का रेडियेटर है जो इसका मोटर का लोग है काफी खुबसूरत है डीसेंट बिल्ड में बना अच्छी है इसको लगा के देख हुए कस्टमर को यूस किया हुआ इसको भी और इसके प्रैस बहुत अच्छी होती है 17500 में मिलेगा यह कूलर इसके बाद हमारे बास जो कूलर आते है 240 mm रेडियेटर के साथ है उसमें जो लोइस्ट में वह रेड ड्रैगन का है रेड ड्र लोगो बना होता है मोटर के उपर और आप उसको सिंग भी कर सकते हैं इसकी प्रैस जो होती है वह काफी अच्छी होती है 240 के साथ इसकी प्रैस दस जार पॉंच्ट सो इसके बाद रफाकत भी हमारे पास आता है कूलर मास्टर का है इसमें भी जो है 120 mm के दो फैन लगे होते हैं इसमें यह आर जी भी नहीं है नौन आर जीबी है इसमें यह के मोटर के उपर एक वाइड एलीडी लाइट्स ओन होती है और क्वालटी वाहस तो बेत्रीन आप राइजन 3600 या इनन एक अगरोसेसर के साथ 750 700 राइसन के सारे प्रोसेसर के-साथ बिर्डाई्स और प्रश यह गया है तो रियु वडिय के पया और अरजीभी वडिय की अर्जून इसमें चोच्छा को क्वड से टंसरो लाइंट कर के आरजीभी एंद के छाट सा रियुक हो होती हैsst Craft नोन आरजीवी वर्जन है, H-100X, और इसकी जो क्वालिटी होती है, काफी अच्छी होती है, कोरसेर की ब्रैंड्स की, और इसमें जो यह रेडियेटर 240 मम के साथ है, 120 मम के इसमें दो फैन लगे हुए है, इसी तरह मोटर के ओपर कोरसेर लिख हो है, और यह वाइट लेडी के साथ होता है, आरजीवी नहीं होता है, और इसकी प्रैस जो होती है, रफागत भई, फिफटीन थाउजन है, इसके बाद रफागत भई इसका जो वारियन्ट आता है, कोरसेर आईक्यो, H-100 पंदरा आई, 159 RGB प्रो एक्सटी, यह पुरा मोडल है, इस मोडल में यह होता है, रफागत भई के इसका जो यह उपर मोटर के उपर लोगो होगा, वो A-RGB यानि सिंग केबल RGB के साथ होगा, उसके अलावा जो फैन लगे होते हैं, वो नो एलेडी जानी RGB फैन नहीं होते, और इसमें RGB वाला वारियन्ट भी आता है, तो इसकी जो प्रैस है, रफागत भई रइडियेटर के साथ है, कोर लिकविट 240R मोडल है, और यह भी ARGB फैन के साथ होता है, सिंग के बलोगों बेसका काफी अच्छी लुकिंग के साथ है, MSI के, वो भी सिंग के बलोगों होता है, आर जीवी के साथ होता है, और 120 mm के दो फैन होते है, और रफागत भी इसकी जो फैन होते हैं, 120 mm के साथ, ARGB स्पोर्टेड होते है, सिंग के बलोगों होते है, और इसी तरह मोटर के ओपर भी इसकी ARGB होती है, वो भी सिंग के बलोगों होता है, और इसकी प्रेस रफागत भी नैंटीन थाउजन है, और इसके बाद आज जो हमारे पास वारियंट आता है, लियानली का है, गैला है, 240 AIO, और इसका जो पहले वाला 360 रेडियेटर था, इसमें रफागत भी दो वारियंट आते हैं, एक बलैक कलर में आता है, एक वाइड कलर में आता है, 360 में भी ऐसे ही है, तो वो दोना हमारे पास अविलेबल है, कोई वाइड कलर की बिल्ड बनाता है, और इसकी जो प्रैस है, 25500 है, और लास्ट में हमारे पास जो आता है, असूस स्टिक का है, असूस स्टिक की प्रीमियम कॉलिटी चीजे होती है सबसे, और इसमें जो मॉडल है, LC240 RGB, इसी तरह 240 mm का रेडियेटर लगा हुआ है, इसमें भी, और 120 mm के दो ARGB Sync Cable Fan होते है इसी तरह मोटर के उपर आपको ARGB जो असूस रोग का लोगो है, वो काफी खुबसूरत लगता है, वो आपको मिल जाता है, जो स्टिक की चीजे महिंगी होती है, इसकी जो प्राइस है 28500 है, रफाकत भी इसी तरह यह हमारे आज की वीडियो के जो पूलर अवेलेबल थे हो और प्राइटिक भी साथ लेता है, तो इसमें डिस्काउंट बगारा भी हो सकते हैं, आहां तो भाई, वीडियो तो आपने अगर आपने पूरी देख लिया और इन मैंसे कोई भी लिक्विड सी पीउ कुलर जो आप पर्चेस करना चाहते हो, शाप का एड्रेस जो है, वो म को मार दो एक सब्सक्राइब, तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में तब ता के लिए यार, अल्ला हाफिज